जब ब्रिजबूशन को अरेस्ट करने की बात करते हैं, तो स्टुडेंट को टीटेंट कर लेते हैं, तो जिन लोगों को अरेस्ट करना चाहिए, जिन लोगों पर कारवाई करनी चाहिए, जिन पर अक्शन लेना चाहिए, उन पर अक्शन ना लिए बिना जो उनके अरेस्ट क कि बात करें जो जस्टिस की मांग कर रहे हैं उन लोग को डीटेन कर लेता और इसने ब्रूटली डीटेन करते हैं लो कपड़े वगरा फार के एकदम घसीरते हुए जिस तरीक से कि इंसान नहीं है वो स्टुडेंट्स क्या हो और बारा बजे लड़किया निकल सकती है गहने पहन के पर कुछ नहीं होगा यह तो बहुत एग्जाजरेटेड़ चीज हो गया बोलना क्योंकि होगा अभी तक वो सेफटी नहीं है अभी तक बाहर निकलने में डर लगता है और वो डर जायस है क्योंकि है करते हैं इस लाट करें हैं इस्लाम कर दिया नहीं को इस बजाए कि महिलाएं पर बैठी नहीं है कोई इशो नमास अदा कर रहा है इसमें क्या न्यूस में बात करने के जरूरत है तो जंतर मंतर पर अभी हम मौझूद है लगतार विरोध प्रदर्शन यहां पर जारी है महीला पहलवानों का और यहां पर मेरे साथ कुछ यूवा च्छात्र हैं जो कि आएसा से हैं आप लोग यहां आए हैं क्या कहना चाहिए हम लोग यहां सौलिडारिटी में आया हैं तो इस फुल्स ने निकालने का को थे तो और यहां पर यहां पर यहां पर इस एक ही टाइम पर हुआ और प्लेस रहे था उनकी वोडिंग हा रहे थे वह क्या आने नहीं दिया मीडिया को ने अंदर जाने दिया कवर करने के लिए सब कुछ एक ही टाइम पर हुआ है और पुलिस किस तरीके से अटाक कर रही है क्राकडाउन कर रही है इस सारे केसे को यह देखते हुए भी बहुत ज़रूरी है कि अभी हम लोग सिर्फ स्टुडेंट्स नहीं बाकि और भी लोग आए इ उस प्रोटेस्ट की जहां पर खीचा जा रहा था चात्राओं को लेकर जाया जा रहा था ऐसी क्या वजा है कि जिसके ग्रफतारी की बात की जा रही है वो अभी भी आजाद है लेकिन क्छा तर लिए चीज नहीं है जो ब्लिस करता ईप रशासन करती है हमीशा से होता है तो वोमेन को अरेस्क रेका郁च डूशिन को अर्सकां ना जाए जिए कंशिआ चाहिए। हम जब यह महांग करते हैं कि आप रिजबूशन को अरेस्ट करें यह लोग हम भी अटाक करते हैं तो यह कि कैमपस में भी वो डेमोकरसी वो का जो स्पेस था उसको खतम करा जा रहा है वहां पर पुलिस आजकल रोज घूमती है तो कैमपस तरीके से निगरानी में रखा जा क्या करते हैं कि अब महिला इतनी सशक्त हो हो गई है कि रात के बारा बजे भी वो गहने पहने कर निकल सकती है एक यहां पर बेटिया है आपर बैटिया है दोनों में कितनी सचाही लगती है तो है ही नहीं वो नारी शक्ति की बात करते हैं और ऑन ग्राउंड जो हो रहा है उसकी बात नहीं कर रहा है अगर इतना ही अग अभी तक वो सेफटी नहीं है अभी तक बाहर निकलने में डर लगता है और वो डर जायज है क्योंकि है सिचुएशन अभी खराब कोई हाथरस में अगर रेप केस हुआ तो क्या उसमें क्या आक्शन लिया गया किस तरीके से चोटी सी बच्ची के साथ जब वो हो सकता है और अभी क्योंकि करनाटका में चुनाव है तो वहां पर प्रधान मंत्री बिजी है और उस रैली में भी कई सारी बाते उन्होंने की हैं जैसे केरला में एक दा केरला फिल्म जो है वो स्टोरी उसको लेकर उन्होंने कहा और जो लड़किया है धर्मांतरड को लेकर एक चिंता जाहिर की उन्होंने तो वो चिंता क्या प्रधान मंत्री मोदी की एकदम सही है वाजिव है लगता है आपको तो केरला स्टोरी भी बहुत गलत वह है फिल्म जिसको डिरेक्ट करा गया उसके जो हर फाक्स और फिगर्स है तो जो 30,000 वुमें का जो कन्वर्शन वो बोलते है वो एकदम ख़लत है उसको फटा भी दिया गया अभी सुपरीम कौर्ट ने अभी करिया कैला को हाई को डिया है उसको फटा दिया जाए और साथी वो जो कन्वर्शन के बात करते हैं कि महिलाए मेंर्ले बैठी हूई है यह ज्यादा important priority क्या रखती है यह कि वो लोग convert करने हैं या फिर यह justice की मांग करें और आप लोग कोई बात नहीं सुन रहा है बहीने महीने से धूप में बैटे हुआ हैं बारिश में बैटे हुआ हैं उनको folding जब उनके लिए बात करने के लिए चije यहां बैटियान बैठी हुएं कि ही हुआ कि इन लोग को फोल्डिंग और यह सब कुछ दिख जाता है खाना वाना लेकिन इनको पुल्वामा अटैक में इनको वह बंब नहीं दिखे इतने सारे लाइन अभी बोला एक्सपी करने तो उसी तरीके से लोग चूस करते कि क्या देखना चाहिए क्या नहीं देखना चाहिए नमाज अदा क कर रहा है कोई देखना पड़ेगा और वह बात करनी पड़ेगी नेलेकिन रेस्लरस बैटेवर यह देखना यह देखना कर देना इस पर बात नहीं करना वो चूस करते हैं रहा है इसलिए कहा जाता है कि मतलब ऐसी क्या चीज़ है कि नमाज में इतनी बड़ी दिखा तो उस है लोग तो कानूनी कारवाई तभी स्टार्ट हो जानी चाहिए लेकिन सुप्रीम कोट को करना पड़ा दर्द कराने के लिए भी तो तो वही कि अगर बैटे हुआ है तो बिल्कुल मिलना चाहिए लेकिन जिस तरीके से अब भी पार्टी उसको बचाने की कोशिश कर रही है तो हम लोग लेकिन वही है कि बैठेंगे ही हम लोग जितने टाइम तक ब्रिज भूशन को लेकिन चलेगा नहीं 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 चलेगा नही देट